नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं, जानेंगे UPS के बारे में कि UPS बेसिकली होता क्या है और इसको हम किस जगह काम में लेते हैं और UPS के कितने प्रकार होते हैं, Types of UPS, और उनके प्रकार के बारे में भी पढ़ेंगे कि कौन-कौन सा UPS कहाँ यूज होता है, बेसिकली उसका block diagram क्या होता है, उसमें हम कौन-कौन से कंपोनेंट यूज़ करते हैं। अगर आप इस वीडियो को कम्प्लीटली लास्ट तक देख लेते हैं और अच्छे से समझ लेते हैं तो आप UPS के बारे में ए टू जेड चीज़ बेसिक लेवल पर जो है आप जान जाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले हम आपको बता दें, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड कलर वाले सब्सक्राइब वाले आइकन को प्रेस करके सब्सक्राइब कर लो। उसके बाद जो बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर देना और ऑल सेलेक्ट कर लेना, ताकि मैं यहाँ पर जब कभी भी कोई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल सके। इसके बाद जो UPS का फुल फॉर्म होता है वो होता है Uninterruptible Power Supply. इसको आप अनइंटरप्टेबल भी बोलते हैं बहुत से लोग, इसको यूनिटरप्टेबल भी बोला जाता है। तो अब ये आप पर डिपेंड है कि आप इसको क्या बोलते हैं। इसको आप Uninterruptible Power Supply बोलेंगे या Uninterruptible Power Supply. अब इसका यूज़ की बात करें तो बेसिकली इसका यूज़ हम कहाँ करते हैं, तो इसका यूज़ किया जाता है इमरजेंसी केसेस में, कि जब कभी भी हमें इमरजेंसी केसेस में पावर की ज़रूरत पड़ती है वहाँ हम इसका यूज़ करते हैं। एक्चुअली जो हमारे घरों में inverter होता है उसी से थोड़ा बहुत सिमिलर ही हमारा UPS होता है, लेकिन यहाँ पर सबसे बड़ा डिफरेंस यही आ जाता है कि जो inverter होता है उसको हम घंटों तक जो है उसकी जो बैटरी है वो बहुत ज़्यादा चलती है और उसको हम जो है बहुत देर तक अपने यूज़ में ले सकते हैं। लेकिन UPS को हम इतने ज़्यादा यूज़ में नहीं ले सकते क्योंकि इसके अंदर जो बैटरी होती है वो बहुत छोटी होती है और इसको इमरजेंसी केसेस के लिए यूज़ किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए आप लोगों ने डेस्कटॉप कंप्यूटर सभी लोगों ने देखा होगा और चलाया भी होगा। तो यहाँ पर हम चलाने की बात नहीं करते, यहाँ पर आप सभी लोगों ने देखा तो होगा। तो वहाँ पर जनरली UPS का यूज़ भी किया जाता है। अगर हम लोगों ने वहाँ पर UPS का यूज़ नहीं किया और हम डायरेक्ट ही अपने मेन सप्लाई से अपने कंप्यूटर्स को सप्लाई देते रहे तो ऐसे में होगा क्या, बेसिकली जब कभी भी हम अपने कंप्यूटर को यूज़ करेंगे और एकाएक यहाँ पर मेन सोर्स से हमारी लाइट जाएगी तो हमारा कंप्यूटर भी डायरेक्टली यहाँ पर बंद हो जाएगा। तो हमें कुछ समय चाहिए पड़ता है ताकि हम जो है अपने कंप्यूटर में फाइल सेव करके उसको शट डाउन कर सकें, वो डायरेक्टली यहाँ पर बंद ना हो, क्योंकि अगर वो डायरेक्टली बंद होगा तो उसके अंदर कुछ कंपोनेंट हैं वो भी ख़राब हो सकते हैं, हमारा कंप्यूटर भी ख़राब हो सकता है और उस टाइम हम जिस डेटा पर काम कर रहे हैं हो सकता है वो भी लॉस हो जाए। तो वहाँ पर हम काम में लेते हैं UPS को। UPS में बेसिकली बैटरी होता है, इससे क्या होता है हम उसको लगा देते हैं तो जब कभी भी हमारी मेन सप्लाई कट ऑफ हो जाती है तो जो UPS जो है 10-15 मिनट तक जो है हमारे कंप्यूटर को पावर सप्लाई देता रहता है, ताकि इतने टाइम में जो है हम अपने कंप्यूटर्स में डेटा जिस पर हम काम कर रहे हैं वो वही सेव कर कर हम जो उसको प्रॉपर रूप से शट डाउन कर सकें, ताकि उसमें और ख़राबी ना आए।
तो इसी प्रकार से इमरजेंसी केसेस के लिए जो है UPS का यूज़ किया जाता है बेसिकली। इसको आपको याद रखना है, इसके रिलेटिव क्वेश्चन आ सकता है कि UPS का यूज़ कहाँ करते हैं हम, तो आपको याद रखना है आपातकालीन समस्याओं के लिए जो हम UPS का यूज करते हैं, या फिर आपातकालीन केसेस के लिए, इमरजेंसी केसेस जिसको बोलते हैं। तो अब हम बात करते हैं UPS के block diagram के बारे में। तो यहाँ पर ये है UPS का block diagram. ये आपकी इंजीनियरिंग ड्राइंग में भी बनाने को आ सकता है। ये बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट डायग्राम है। जितने भी मैं यहाँ पर डायग्राम बताने वाला हूँ वो सारे के सारे बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट हैं। उनमें से कोई भी आपके इलेक्ट्रॉनिक्स की सेकेंड ईयर की इंजीनियरिंग ड्राइंग में आ सकता है। तो यहाँ पर बेसिकली हम दो तीन चीज़ें जो काम में लेते हैं। सबसे पहले होता है हमारी इनपुट पावर सप्लाई, जो कि हमारी मेन लाइन होती है, जो कि हमारे घरों में आती है। इसके बाद इसमें हम यूज़ करते हैं रेक्टिफायर और चार्जर। रेक्टिफायर का काम हमें पता ही है कि रेक्टिफायर जो है एसी पावर सप्लाई को डीसी पावर सप्लाई में कन्वर्ट कर देता है। इसके बाद आती है बैटरी। बैटरी में जहां हम उस डीसी पावर को स्टोर करते हैं, क्योंकि एसी करंट को स्टोर नहीं किया जा सकता, इसलिए जो रेक्टिफायर ने कन्वर्ट किया हुआ है डीसी एनर्जी, उसको डीसी इलेक्ट्रिसिटी, उसको हम जो है बैटरी में स्टोर करते हैं। इसके बाद यहाँ पर आता है स्टैटिक ट्रांसफ़र स्विच। ये थोड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग अच्छे से समझिएगा। तो static transfer switch, transfer switch, तो इससे जो है हम पावर सप्लाई को ट्रांसफ़र करते हैं, वो हम आपको आगे अभी समझाते हैं। इसके बाद हम काम में लेते हैं inverter. inverter का काम होता है डीसी पावर सप्लाई को एसी पावर सप्लाई में कन्वर्ट करना। और फिर हमारा होता है लोड, मतलब कि जहाँ पर हमें उसको देना पड़ता है। तो कुछ इस प्रकार से UPS block diagram था। यहाँ पर आपको केवल दो तीन चीज़ें हैं जिसको आपको याद रखना है, रेक्टिफायर, बैटरी, inverter और स्टैटिक ट्रांसफर स्विच और मेन पावर सप्लाई और लोड, तो ये आप बना ही लेंगे। तो इस प्रकार से आप इसका block diagram जो है बनाना सीख जाएंगे। जो यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स की सेकंड ईयर की इंजीनियरिंग ड्राइंग होगी, जो कि मैं आपको बनाना सिखाऊंगा, आगे जो वीडियो आएंगे उनमें बनाना सिखाऊंगा। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए अगर आपको ड्राइंग सीखना है, क्योंकि मैं आगे जो है इससे रिलेटेड ड्राइंग बनाने वाला हूँ। तो अब हम बात करते हैं UPS के प्रकार की, कि UPS कितने प्रकार के होते हैं। तो UPS जनरली होते हैं तीन प्रकार के, online UPS, offline UPS, line interactive UPS. तो सबसे पहले हम बात करते हैं Online UPS के बारे में। तो इसका मैं आपको डायरेक्टली block diagram से आपको यहाँ पर समझाते जाता हूँ। तो Online UPS में बेसिकली हम वही जो UPS का हमने block diagram देखा तो वो सारी चीज़ें काम में लेते हैं, जहाँ पर रेक्टिफायर था, बैटरी था, inverter था, ट्रांसफर स्विच था और एसी मेन पावर सप्लाई थी और यहाँ पर हमारा लोड।
अब यहाँ पर दो चीज़ें आपको नई देखने को मिल रही हैं, स्पाइक प्रोटेक्टर और फिल्टर। तो इनके बारे में आप लोग जान लीजिए। तो स्पाइक प्रोटेक्टर होता है तो हमें पता है कि जो एसी पावर सप्लाई होती है उसमें हर सेकंड बदलाव आता रहता है, मतलब कि वो फिक्स नहीं है, उसका मान हर सेकंड बदलता रहता है। तो एसी पावर सप्लाई के जो यहाँ पर मान में परिवर्तन होता है तो उसी से उत्पन्न जो बाधा होती है, प्रॉब्लम होती है, उसी से जो है स्पाइक प्रोटेक्टर जो है हमें प्रोटेक्ट करता है हमारे UPS को। मतलब कि यहाँ पर जो परिवर्तन हो गई एसी पावर सप्लाई में, उससे जो यहाँ पर बाधा आएगी, उससे जो हमें स्पाइक प्रोटेक्टर बचाएगा हमारे UPS को। इसके बाद फिल्टर का काम होता है उस सिग्नल से नॉइज़ हटाना, मतलब कि जो एसी पावर सप्लाई मिली है उससे नॉइज़ को हटाना। Online UPS को हम लोग डबल कन्वर्जन Online UPS भी बोलते हैं। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग याद रखिएगा इसको। पेपर में पूछ लिया जाता है कि किस UPS को डबल कन्वर्जन और ऑनलाइन बोलते हैं, तो आप सभी को यहाँ पर याद रखना है Online UPS को जो है डबल कन्वर्जन Online UPS बोलते हैं। तो Online UPS में दोस्तों यहाँ पर एक और क्वेश्चन बनता है इंपॉर्टेंट कि ऐसा कौन सा UPS है जिसमें ऑलवेज जो है पावर सप्लाई हम बैटरी से ही लेते हैं। तो वो आपको याद रखना है Online UPS, जिसमें हमेशा पावर सप्लाई हम बैटरी से लेते हैं। अब यहाँ पर जैसे कि आप एक डार्क लाइन देख सकते हैं, इसका मतलब है यहाँ से हमारी पावर सप्लाई जा रही है। ये डॉट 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 का मतलब है यहाँ से पावर सप्लाई नहीं जा रही है, ठीक है। तो यहाँ से एसी पावर सप्लाई मिलेगी, वो यहाँ पर डायरेक्ट जाएगी रेक्टिफायर एंड बैटरी चार्जर में, जहाँ पर डीसी में कन्वर्ट किया जाएगा और फिर बैटरी चार्जर की मदद से बैटरी को चार्ज किया जाएगा। बैटरी में चार्ज करने के बाद फिर दोस्तों हम उसको यूज़ में लेंगे, inverter में जाएगी वो इलेक्ट्रिसिटी, जहाँ पर वापस डीसी से एसी में कन्वर्ट होगी और फिर वो जो है हमारे लोड को दी जाएगी ट्रांसफर स्विच से होते होते। तो ये इसमें हमेशा होता है। इसमें जो प्राइमरी सोर्स होता है वो हमारा बैटरी ही होता है, हमेशा बैटरी से ही जो है इसमें हम इलेक्ट्रिसिटी लेते हैं। मतलब कि हमारी एसी जो मेन लाइन होती है वो हमेशा बैटरी को चार्ज करती रहती है और हमेशा हम जो है बैटरी से ही, हमेशा जो है हम यहाँ पर बैटरी से ही पावर सप्लाई लेते रहते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमारी बैटरी ख़राब हो गई तो ये इमरजेंसी केस आ गया। तो यहाँ पर बेसिकली UPS करेगा क्या, अगर इमरजेंसी केस में यहाँ पर बैटरी ख़राब हो जाती है हमारी, या inverter या रेक्टिफायर वगैरह ख़राब हो जाता है, तो फिर ये ट्रांसफ़र स्विच है ये इस पावर सप्लाई को ट्रांसफ़र कर देगा। मतलब कि अभी जो बैटरी से आ रही थी अब वो डायरेक्टली आने लगी, लेकिन ये इमरजेंसी केस में होता है। तो ये तो हो गई तब की बात जब हमारी एसी पावर सप्लाई आ रही थी। अब एग्जाम्पल के लिए हमारी एसी मेन लाइन जो है कट ऑफ हो गई, तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये block diagram है तब का तब यहाँ पर पावर सप्लाई कट ऑफ हो जाती है, व्हेन पावर सप्लाई ऑफ।
तो यहाँ पर होगा क्या, तो इसका प्राइमरी सोर्स तो वैसे ही बैटरी था, वो तो आपातकालीन समस्या में जो है उस पर स्विच होता था। तो यहाँ पर होगा क्या, जैसे ही AC main line cut off हो गई तो वो यहाँ पर बैटरी को चार्ज करना बंद कर देगी। तो यहाँ पर हुआ क्या कि जितनी एनर्जी हमारी बैटरी में होगी उसको ही जो है हम यूज में ले पाएंगे। मतलब कि जितने टाइम तक पावर हमारी बैटरी में होगी उतने ही टाइम तक जो है हमारा UPS हमें सप्लाई देता रहेगा। तो यहाँ पर केवल बैटरी चार्ज नहीं होगी जब हमारी मेन लाइन कट ऑफ हो जाएगी, और जितनी एनर्जी बैटरी में होगी इलेक्ट्रिसिटी उसको जो हम यूज में लेते रहेंगे। तो ये थी Online UPS की बात। अब हम बात करते हैं offline UPS की बात, क्योंकि अभी मैंने बताया ये होते हैं तीन प्रकार की, Online, Offline और Line Interactive. तो ऑफलाइन की बात करते हैं। तो ये है offline UPS का block diagram. अब इसको आपको अच्छे से समझना है। तो सबसे पहले आप सभी लोग एक बात याद रख लीजिएगा, इसको हम लोग जो है स्टैंड बाय offline UPS भी बोलते हैं। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे एग्जाम में पूछ सकता है कि स्टैंड बाय UPS किसको कहते हैं। तो आपको याद रखना है offline UPS को स्टैंड बाय UPS कहते हैं। अब बेसिकली इसमें जितनी भी चीज़ें हैं वो वही हैं जो हमने Online UPS में ली थी, बस यहाँ पर जो कार्य प्रणाली थोड़ी यहाँ पर चेंज होने वाली है। इसकी कार्य प्रणाली कैसी क्या चेंज होती है तो वो हम समझते हैं यहाँ पर। तो यहाँ पर जो प्राइमरी सोर्स रहेगा वो रहेगा हमारे एसी मेन पावर सप्लाई। मतलब कि जब तक हमारे एसी मेन पावर सप्लाई आती रहेगी वो पावर सप्लाई स्पाइक प्रोटेक्टर फिल्टर से होते होते जो है हमें मिलती रहेगी, और साथ में वो है रेक्टिफायर की सहायता से बैटरी को भी चार्ज यहाँ पर करती जाएगी। तो I hope कि आप लोग यहाँ पर समझ गए होंगे, मतलब कि हमारे जो साथ में हम उसको काम में भी ले रहे हैं और साथ में अपनी बैटरी भी चार्ज कर रहे हैं। ये जब की बात है जब हमारी पावर सप्लाई कट ऑफ नहीं हुई। अब हमारी पावर सप्लाई जो है यहाँ पर कट ऑफ हो गई, तो अब इस केस में क्या होगा, तो इस केस में अब है ट्रांसफर स्विच की बहुत अहम भूमिका। अब आप ट्रांसफर स्विच को अच्छे से समझिए। तो ट्रांसफर स्विच पहले जो पावर सप्लाई दे रहा था वो था एसी मेन से, एसी मेन पावर सप्लाई से। तो जैसे ही पावर सप्लाई कट ऑफ हुई तो ट्रांसफर स्विच जो है उसको ट्रांसफर कर देगा बैटरी पर। मतलब कि हमारी बैटरी चार्ज हो रही थी तो AC power supply cut off हो गई तो हमारी बैटरी चार्ज होना बंद हो जाएगी और हमारी जो है प्राइमरी सोर्स था तो वहाँ पर भी उसको इलेक्ट्रिसिटी मिलना बंद हो जाएगी। तो इसी प्रकार से ट्रांसफर स्विच है उसको स्विच कर देगा और हमारी जो पावर सप्लाई है वो बैटरी से ली जाने लगेगी। यहाँ पर दोस्तों जो यहाँ पर ट्रांसफर स्विच होता है इसको पावर सप्लाई ट्रांसफर करने में जितना टाइम लगता है उसको हम लोग ट्रांसफर समय बोलते हैं। ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। आपको पावर सप्लाई ट्रांसफर होती है उसमें लगा समय क्या होता है, तो आपको याद रखना है ट्रांसफर टाइम या ट्रांसफर समय। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछ सकता है आपसे एग्जाम में।
तो यहाँ पर हमारी AC power supply cut off हो गई। अब यहाँ पर साथ ही में हमारी बैटरी चार्ज करना बंद हो गई। तो अब यहाँ पर जितनी हमारी बैटरी चार्ज होगी वो वहाँ से उसमें जितनी भी इलेक्ट्रिसिटी होगी वो जाएगी inverter में, inverter में डीसी से एसी में कन्वर्ट होगी, फिर वो यहाँ पर ट्रांसफ़र स्विच की मदद से यहाँ पर लोड को दे दी जाएगी। तो यहाँ पर आप लोग एक बात और याद रखिएगा, ट्रांसफ़र स्विच जब पावर सप्लाई को ट्रांसफ़र करता है तो वो कुछ समय के लिए जो है पावर को होल्ड कर लेता है और इसकी जो कार्य प्रणाली होती है वो मिली से माइक्रो सेकंड तक की होती है। मतलब ये कुछ मिली और माइक्रो सेकंड में ही जो है पावर सप्लाई को ट्रांसफ़र कर देता है। तो यहाँ पर जो Online UPS होता है उसमें जो पावर सप्लाई हम लेते हैं वो हमेशा अपनी बैटरी से लेते हैं, मतलब कि पावर सप्लाई से बैटरी चार्ज होती है फिर उसको कन्वर्ट करते हैं और हम वगैरह वगैरह यहाँ पर लेते हैं। लेकिन ऑफलाइन में हम पहले एसी पावर सप्लाई से लेते हैं और फिर जैसे ही एसी पावर सप्लाई चली जाती है तो फिर हम उसको बैटरी से लेने लगते हैं। ये थी Online UPS और offline UPS की कार्यप्रणाली। अब हम बात करते हैं Line Interactive UPS की। तो देखिए ये एक ऐसा UPS है जो कि ऑफलाइन और Online UPS से हटके होता है। तो इसमें ट्रांसफ़र स्विच होता है, लेकिन इसमें जो हम अलग-अलग यूज़ कर रहे थे रेक्टिफायर और inverter, उसको जो है बेसिकली हम एक यूनिट में यूज़ करते हैं। तो इस UPS में बेसिकली कॉमन चीज़ क्या है तो वो है बैटरी, जो कि हम अपने दोनों UPS में काम में ले रहे थे, और एक ट्रांसफ़र स्विच। तो इसमें भी हम ट्रांसफ़र स्विच और बैटरी को काम में लेते हैं, लेकिन यहाँ पर बहुत सारे कंपोनेंट जो है हम हटा देते हैं, जैसे रेक्टिफायर हो गया, inverter हो गया, स्पाइक प्रोटेक्टर हो गया, फिल्टर हो गया। अब बेसिकली ये हटा तो देते हैं, लेकिन जो हमारे inverter और कन्वर्टर हैं उनको हम बेसिकली एक युक्ति में, मतलब कि एक डिवाइस में यहाँ पर फिट कर देते हैं। मतलब कि हम यहाँ पर एक ऐसी युक्ति बनाते हैं जो inverter और कन्वर्टर की तरह भी कार्य करे। तो यहाँ पर सबसे पहले जो केस बनता है वो बनता है कि एसी पावर सप्लाई हमारी आ रही है। तो एसी पावर सप्लाई जब हमारी आती है तो ये अभी खुला है लेकिन ये बंद रहता है जब हमारी एसी पावर सप्लाई आती है। तो यहाँ पर एसी पावर सप्लाई आई आई और फिर वो वहाँ गई यहाँ पर इस युक्ति में जो कि inverter एंड कन्वर्टर है। तो यहाँ से ये हमारे लोड को भी दी जाएगी और साथ में हमारे कन्वर्टर के द्वारा एसी से डीसी में कन्वर्टर होकर हमारी बैटरी को भी चार्ज करेगी जब हमारी एसी पावर सप्लाई आ रही। मतलब कि यहाँ से पावर सप्लाई लोड को भी दी जा रही और साथ ही में जो है बैटरी को भी हम यहाँ पर चार्ज कर रहे हैं। और एग्जाम्पल के लिए अब AC power supply cut off हो गई तो हमारा एक ट्रांसफ़र स्विच है ये जल्दी से ओपन हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों फिर जितनी भी पावर सप्लाई हमारी बैटरी में होगी तो उसको जो है हम यहाँ से inverter की सहायता से डीसी टू एसी में कन्वर्ट करके उसको लोड को देते हैं। तो यहाँ पर तीनों ही UPS में एक ही कॉमन चीज़ है कि हमें इमरजेंसी केसेस में जब तक पावर सप्लाई मिलती रहेगी जब तक कि हमारी बैटरी चार्ज रहती है, जितनी इलेक्ट्रिसिटी हमारी बैटरी में स्टोर होगी सिर्फ उतने ही टाइम तक जो है हम पावर सप्लाई को काम में लेते हैं।
तो आई होप कि इन तीनों ही UPS का जो है आपको बेसिक समझ में आया हो। इसके बाद भी दोस्तों यहाँ पर हम अर्थिंग के बारे में बात करें तो यहाँ पर अर्थिंग हम काम में लेते हैं दो प्रकार की, एक होती है बॉडी अर्थिंग, एक होती है न्यूट्रल अर्थिंग। तो न्यूट्रल अर्थिंग बेसिकली जो भी पावर सप्लाई होती है हमारे, अगर आप सिंगल फेज की बात करें तो वहाँ पर एक फेज होता है और एक न्यूट्रल वायर आता है। तो एक तो आपकी वो अर्थिंग हो गई न्यूट्रल अर्थिंग, इसके बाद बॉडी अर्थिंग। तो बॉडी अर्थिंग में हम करते क्या है कि जो हमारा UPS होता है उसी की बॉडी से कोई कंडक्टर जो है, कंडक्टर की छड़ें जो है हम अपनी अर्थ कर देते हैं, मतलब ज़मीन से झुका देते हैं ताकि जो है बॉडी अर्थिंग हो जाए। तो यही कुछ बेसिक था UPS के बारे में। आई होप कि आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करते जाइएगा और इसी प्रकार की वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो बस दोस्तों फिलहाल के लिए इतना ही, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में।